मैं कुछ बहुत बुनियादी बातें कहूंगा। अकादमिक बातें तो जिसके पास बुद्धि है वो खेल ले जाता है। ये तो सुप्रीम कोर्ट की बहस जैसी हो जाती है। जो काबिल वकील है वो अपराधी को भी बचा लेगा। नहीं भाई, हम व्यवहारिक बात कहेंगे। आशीष बाबू, हमसे एक बार उत्तर प्रदेश की एक बड़ी पार्टी के नेतृत्व से बात हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि भाई साहब ऐसी ऐसी स्थिति है, हैं? कैसे निपटा जाए? तो मैंने कहा अगर आप मानते हो कि यही समस्या है, अगर त्यागी साहब आप भी सुनिएगा और त्यागी जी आप भी, मैंने अगर आप ऐसा मानते हैं तब ये उद्धव और एकनाथ शिंदे अलग नहीं हुए थे। मैंने कहा यूपी के हर जिले में शिवसेना खड़ी कर दीजिए, विधान लोकसभा तो नहीं प्रभावित होगी, लेकिन विधानसभा में पांच हजार वोट भी मैटर करता है, दो हजार वोट भी मैटर करता है। करिए मेहनत, नहीं कर पाए ना कुछ। आप क्या नजूमी, मतलब ऐसा कोई तंत्र मंत्र का इंतजार करते हैं क्या कि काली रात होगी अमावस की, एक एलियन उतरेगा और हमको दो सौ चार सीटें दे जाएगा? ऐसा नहीं होता मित्र। बहन जी ने एक बार कहा, जो बात अरविंद जी ने कही, मैं चलो उसमें भी संशोधन कर दूं। हाँ, ऐसा भी हो सकता है कि हराने का भी खेल करे कोई पार्टी, चलो मानते हैं हम, क्योंकि मैंने कुछ दृश्य देखे हैं कांशीराम जी के समय में, लेकिन शायद आप लोगों की जानकारी में इस वक्त स्मृति में ना हो, जानकारी में होगा। राघवेंद्र बाबू, तीन पार्टियां बनी बहुजन समाज नाम को लेके, तीनों के शटर बंद हो गए। क्यों भाई? आ, कांग्रेस उनको क्यों नहीं चला पाई? सपा क्यों नहीं चला पाई? खाना खर्चा आप उठाते, अपना तो मेवा कमरा बंद करके खा रहे हो, क्यों नहीं हुआ? आपने बसपा का काउंटर खड़ा किया नहीं? तो आप रोना ये रोते हो बसपा मुसलमान लड़ा देती है और हमारा मुसलमान वोट बढ़ जाता, भाजपा जीत जाती। तीन पार्टियां तो मुझे याद है जो बसपा के काउंटर के लिए बनी, लेकिन उनके फेफड़े जवाब दे गए, ऑक्सीजन ही नहीं थी उनके पास। ऑक्सीजन समझ रहे ना भैया तक साहब, ऑक्सीजन तो आप ही को देनी पड़ेगी। भारत जोड़ो यात्रा से नहीं काम होगा, आदमी जोड़ो यात्रा से काम होगा। भारत तो जुड़ा हुआ, भारत कहां टूट रहा? आदमी कहां से लाओगे? आपको अरविंद केजरीवाल से समस्या है, मान लीजिए आम आदमी पार्टी, ठीक है, आप आम आदमी पार्टी जैसा कोई आउटफिट खड़ा कर सकते हैं क्या? कर दीजिए, अपनी पार्टी चलाते हुए कर दीजिए।
ऐसी फोटोकॉपी ढूंढ के लिए आइए कोई अरविंद जी की, लगाइए उसको मैदान में, कहिए भैया तुम्हारा योगक्षेम वहम्यम, तुम्हारा सब खाना खर्चा हमारे जिम्मे, लड़ो। और आशीष जी, आपकी पार्टी को ये स्मृति में रखना चाहिए कि राघवेंद्र सिंह की पार्टी से कल्याण सिंह का अलगाव हुआ, विधानसभा उन्होंने अपनी पार्टी बनाई, ठीक। उस वक्त चुनाव हुआ विधानसभा का, गिन के, क्या आप लोग तो हाइपोथेटिकल भाषण बोलते हो जिसमें सत्यता नहीं होती, वो भी उछाल देते हो, हैं? मैं बता रहा हूं गिन के 78 सीट भाजपा को हरवाई कल्याण सिंह ने, अठहत्तर, सेवेंटी एट। क्या भाजपा ने छाती नहीं पीटी? उनको यह समझ आ गया कि कल्याण सिंह जी को वापस ले लेना चाहिए सम्मान के साथ, ले लिया, फिर दुरुस्त हो गया मामला। बी टीम सी टीम नहीं जी बोले जो, वो ये समझ गया भाई कल्याण सिंह का औरा है। भाजपा जहां हजार वोट से हारी, वहां कल्याण सिंह के कैंडिडेट को 1200 वोट मिला। ऐसी 78 सीटें मैंने और गोविंदाचार्य जी ने मिलकर गिनी थी, 78 सीटें मैंने, है ना। तब आप लोग क्या कर रहे हो? ऐसे निकाय भी आएगा चला जाएगा, फिर भी आप लोग वही कहोगे कि जी मेरठ में मायावती जी क्यों लड़ी? अरे भाई मायावती जी क्यों नहीं लड़ेंगी? या अखिलेश जी क्यों नहीं लड़ेंगे? मायावती जी क्यों, अखिलेश जी क्यों लड़े? अरे क्यों नहीं लड़ेंगे? ये प्रियंका जी क्यों नहीं लड़ी? उनकी बात मसला वो नहीं है। और मुझे तो डर ये लगता है कहीं आप लोग ऐसी मांग ना कर दो किसी दिन कि यार एक काम करो, 400 सीटें हैं यूपी में, 403 हैं, जितनी पार्टी है उसके हिसाब से, पार्टी के आकार प्रकार के हिसाब से कितनी बार सरकार बनाई और वैसा कर लो, बांट लो। ऐसे होगा क्या? ये कोई टॉफी है क्या कि बांट लो, चार तुम ले लो, दो हम ले लें? नहीं, राजनीति में आपको सतत मैदान में रहना होगा। अगर बहुजन समाज पार्टी भी अरविंद जी आज ये दावा कर दे कि हम भी मैदान में रहते हैं, तो फिर बताइए उस पर हंसने के अलावा कुछ कर सकते हैं क्या? बसपा का कोई दफ्तर आपको खुला दिखा कहीं? चहल पहल, किसी के दुख सुख गमी में, शादी ब्याह में मायावती जी जाती दिखती हैं क्या? नहीं ना। फिर समाजवादी पार्टी कितना एक्टिव है जमीन पर? मैनपुरी में एक्टिव थी बस, और मैनपुरी में प्रदेश भर का आदमी एक्टिव था।
प्रदेश भर का आदमी सत्रह दिन, बीस दिन, एक एक महीना मैनपुरी रह के आया है। खतौली क्यों नहीं गया आशीष जी? रामपुर क्यों नहीं रहा जाके? यही समस्या है। फिर आप कहते हो ये भाजपा को इसने चुनाव जिता दिया, भाजपा को उसने चुनाव। नहीं, राजनीति अपने पुरुषार्थ से होती है, अपने पुरुषार्थ से, और पुरुषार्थ आता है जनता के बीच में रहने से। मुझे पता नहीं एग्जिट पोल कितने सही होंगे, लेकिन अगर दिल्ली नगर निगम, दिल्ली का नगर निगम हिमाचल जैसे राज्यों से बहुत बड़ा है, अगर वहां अरविंद केजरीवाल की पार्टी प्रचंड बहुमत से आती है तो उसमें मानना पड़ेगा कोई कॉस्मेटिक कारण से थोड़ी ना आ गई होगी। उसने लोगों को भरोसा दिलाया होगा, लोगों ने यकीन किया होगा उसकी बात पर। और अगर गुजरात में 20 परसेंट वोट दिखा रहे हैं प्रोजेक्शन प्रोजेक्शन अगर 20 परसेंट वोट पा गई आम आदमी पार्टी तो छोटी बात है 20 परसेंट वोट। ये 20 परसेंट वोट वही है जो सपा बसपा के पास उत्तर प्रदेश में है, है ना? यानी उतनी बड़ी हैसियत की पार्टी हो जाएगी गुजरात में आठ तारीख को। तब सीखिए और देखिए कि तृणमूल कांग्रेस कैसे मजबूत हुई, बीजेडी कैसे मजबूत है, जगन रेड्डी की पार्टी कैसे मजबूत है, अरविंद केजरीवाल की पार्टी कैसे मजबूत है। और फिर यह भी देखिए कि आपकी प्रतिद्वंदी पार्टी भाजपा चुनाव क्यों जीतती है। केवल ये कहने से काम नहीं चलेगा कि भाजपा वाले तो झूठे वादे करके जीत जाते, ऐसा नहीं होता। आप भी एक बार झूठे वादे करके देख लीजिए, ऐसा नहीं, इतना सरल नहीं है जीतना। जीतने के लिए कुछ पसीना तो बहाना ही चाहिए।